हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। आज मैं मूंग दाल और गेहूं के आटे से बहुत ही अमेजिंग सा नाश्ते की रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी, जिसे आप फटाफट बना के तैयार कर सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा अलग सा स्वाद आता है फ्रेंड्स इस नाश्ते में। आप एक बार इस तरह से बना के ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बड़ा सा बर्तन लिया है, एक कप मैंने यहाँ पे गेहूँ का आटा लिया है, दो चम्मच हम इसमें सूजी ऐड कर देंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया है और दो चम्मच मैं यहाँ पे कुकिंग ऑयल ऐड कर दूँगी। तो अनफ्लेवर्ड कुकिंग ऑयल हमें यहाँ पे यूज़ करना है। सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड, इससे जो हमारा नाश्ता है बहुत ही ज़्यादा खस्ता बन के तैयार होगा। तो आप देख सकते हो मैंने आटे में बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम थोड़ा-थोड़ा यहाँ पे पानी डालकर यहाँ पे बिल्कुल सॉफ्ट सा आटा लगाकर हम तैयार करेंगे। तो यहाँ पे आटा हमने लगा लिया है और इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे। जब तक आटा हमारा रेस्ट पे रखता है हम स्टफिंग तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने एक कप मूंग की दाल है फ्रेंड, जिसे मैंने दो घंटे भिगो के रखा था, तो वो ले लिया है। इस मिक्सी में हम इसे डाल देंगे। साथ में मैं थोड़ा सा इसमें पानी डाल रही हूँ, दो से तीन चम्मच, और इसके बाद अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पे दाल को हमने बहुत अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसे साइड में रखते हैं। तो एक पैन लिया है मैंने, थोड़ा सा हम इसमें ऑयल ऐड कर देंगे। एक चम्मच जीरा, हींग और अदरक लहसुन का पेस्ट, या फिर मैं यहाँ पे ग्रेट करके यूज़ कर रही हूँ, आप इसमें ऐड कर दें और हल्का सा इसे सौटे कर लें। टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे मैंने ग्रीन चिली ऐड कर दिया है, बारीक कट करके वो हम ऐड कर लेंगे और बिल्कुल ब्राउन होने तक हम इसे अदरक लहसुन और मिर्च को हम यहाँ पे पका लेंगे। उसके बाद दो चम्मच हम इसमें बेसन ऐड कर रहे हैं। बेसन ऐड करने से फ्रेंड्स जो हमारा नाश्ता है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा बन के तैयार होगा और स्टफिंग जो हम बना रहे हैं उसमें अच्छी सी बाइंडिंग आएगी। तो हम इसमें बेसन ज़रूर आप ऐड करें। और बेसन हल्का सा गोल्डन होने लगा है, आप देख सकते हो। उस टाइम हम क्या करेंगे, जो हमने ग्राइंड करके दाल रखी थी वो हम इसमें ऐड कर देंगे और बिल्कुल ड्राई होने तक हम इस मसाले को अच्छे से पका लेंगे। थोड़े से मसाले ऐड करेंगे तो एक चम्मच गरम मसाला मैंने ऐड किया है, आधा चम्मच अमचूर पाउडर, कस्तूरी मेथी एक चम्मच, वन फोर्थ चम्मच यहाँ पे लाल मिर्ची का पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे और सभी को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये रेसिपी बहुत ही अमेजिंग बन के रेडी होती है। आप इस तरह का Paratha आप बना के तैयार कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। लास्ट में हम यहाँ पे हरा धनिया ऐड कर देंगे और यहाँ पे हमारी स्टफिंग तैयार हो गई है। अब हम इसे साइड में रखते हैं और ठंडा होने देते हैं। मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया और यहाँ पे स्टफिंग थोड़ी सी ठंडी होने के लिए मैंने रख दिया है। उससे पहले मैं यहाँ पे क्या करूँ, कुटी हुई एक सौंफ है फ्रेंड्स, वो मैंने एक चम्मच इसमें ऐड कर दिया है। स्टफिंग हमारी ठंडी हो गई है। इसे हम क्या करेंगे, छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे। तो इस तरह से यहाँ पे मैंने बॉल्स बना लिए हैं। आटे को चेक कर लेते हैं।
आटा भी हमारा बहुत अच्छे से सेट हो गया है। तो जितने आपको यहाँ पे पूड़ियाँ बनानी है आप उतने साइज़ के यहाँ पे आप बॉल्स बना सकते हो। एक बॉल को लेके मैं इस तरह से, जिस तरह से आप पराठे वगैरह स्टफ़ करते हैं फ्रेंड्स, बस उसी तरह से हमें यहाँ पर स्टफिंग को स्टफ़ करना है। तो इस तरह से पहले मैं इसे कटोरी जैसा बना लूँगी और एक यहाँ पे जो मैंने स्टफिंग बनाई है उसमें इस तरह से रखकर हम इसे सील पैक कर देंगे। जो भी एक्स्ट्रा आटा होगा उसे निकाल देंगे और इस तरह से दबा देंगे और हाथों से थोड़ा सा हम इसे फैला लेंगे ताकि जो स्टफिंग है वो हमारे पूड़ियों में चारों तरफ फैल जाए। और थोड़ा सा हमें बेलन से इस तरह पूड़ियों जैसे बना लेना है और इसे हम थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पे हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, मूंग दाल से बना ये नाश्ता आप एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बना के आप ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। बहुत ही यम्मी सी रेसिपी है, फटाफट बन के रेडी हो जाती है, खाने में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगती है। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो आप इसे आलू की सब्जी के साथ या फिर चटनी के साथ ही आप इसे सर्व कर सकते हैं, जो फटाफट बन के रेडी हो जाती है। मैं आपको एक तोड़ के भी दिखाती हूँ फ्रेंड्स, आप इसका अंदर का टेक्सचर देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मूंग दाल से बना ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी होता है। एक बार इस तरीके से आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही ज़्यादा खस्ता बन के रेडी होती है, खाने में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगती है। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसी ही नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में। Okay, bye and take care friends.